प्रश्न छः, निम्नांकित संख्याओं की नौ से विभाज्यता की जांच कीजिए। तो प्रश्न छः का पहला है आठ सौ उनासी, दूसरा छः हजार पाँच सौ उनासी, तीसरा है नौ लाख निन्यानवे हजार नौ सौ नब्बे, चौथा आठ लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ तैंतालीस, पांचवा छः लाख अठहत्तर हजार सात सौ। तो नौ से विभाज्यता की जांच करना है, यानी कौन सी संख्या नौ से विभाज्य है और कौन संख्या नौ से विभाज्य नहीं है, ये जांच करना है इसमें। तो नौ से विभाज्यता का नियम क्या कहता है? अगर किसी संख्या के अंकों का योगफल नौ से विभाज्य हो तो वह संख्या भी नौ से विभाज्य होगा। इसका मतलब ये जो संख्या दिया हुआ है आठ सौ उनासी, इसके सभी अंकों को जोड़ करके देखेंगे, आठ सात पंद्रह, पंद्रह नौ चौबीस, तो चौबीस देखिए नौ से नहीं कटता है, ठीक है। तो इन तीनों अंकों को जोड़ने पे आ गया चौबीस, आठ सात पंद्रह, पंद्रह नौ चौबीस, तो चौबीस नौ से नहीं कटता है, इसका मतलब ये संख्या भी नौ से नहीं कटेगा, ठीक है। तो ये नौ से विभाज्य नहीं है। अब इसको जोड़ करके देखते हैं, ये जो संख्या है छः हज़ार पाँच सौ उनासी, इसके सभी अंकों को जोड़ करके देखेंगे तो छः पाँच ग्यारह, ग्यारह सात अठारह, अठारह नौ सत्ताईस, ठीक है। सभी अंकों को जोड़ने पे सत्ताईस आ रहा है, तो सत्ताईस नौ से कट जाता है, तो इसका मतलब यह संख्या भी नौ से कट जाएगा, यानी ये संख्या नौ से विभाज्य है। अब इसको देख लेते हैं, तो नौ लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ नब्बे के सभी अंकों को जोड़ेंगे तो नौ नौ अठारह, अठारह नौ सत्ताईस, सत्ताईस नौ छत्तीस, छत्तीस नौ पैंतालीस, तो पैंतालीस जो है नौ से कट जाता है, ठीक है। सभी अंकों को जोड़ने पे कितना आ गया पैंतालीस, और पैंतालीस नौ से कट जाता है, इसका मतलब यह संख्या भी नौ से कट जाएगा। अब इसमें देखिए आठ लाख छिहत्तर हज़ार पाँच सौ तैंतालीस के सभी अंकों को जोड़ेंगे, आठ सात पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस पाँच छब्बीस, छब्बीस चार तीस, तीस तीन तैंतीस, तो इस इन सबको जोड़ने पे कितना आ गया, आठ सात पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस पाँच छब्बीस, छब्बीस चार तीस, तीस तीन तैंतीस, तैंतीस नौ से नहीं कटता है, इसका मतलब ये संख्या भी नौ से नहीं कटेगा, तो ये संख्या नौ से विभाज्य नहीं है। अब इसके सभी अंकों को जोड़ेंगे, सात छः तेरह, तेरह आठ इक्कीस, इक्कीस सात अट्ठाईस, अट्ठाईस नौ से नहीं कटता है, इसका मतलब ये संख्या भी नौ से नहीं कटेगा। तो इसका उत्तर आ गया दूसरा और तीसरा। तो दूसरा देखिए, दूसरा और तीसरा क्या है, नौ से विभाज्य है, तो इसका उत्तर लिख लेंगे दूसरा कॉमा तीसरा, इसका उत्तर आएगा जो कि नौ से विभाज्य है। प्रश्न सात, निम्नलिखित संख्याओं की दस से विभाज्यता की जांच कीजिए। प्रश्न सात का पहला एक सौ पच्चीस, दूसरा छः सौ नब्बे, तीसरा है सतहत्तर हजार आठ सौ अस्सी, चौथा है पचपन हजार पाँच सौ पचपन, पांचवा है इक्यानवे हजार। तो दस से विभाज्यता की जांच करना है, तो दस से विभाज्यता का नियम क्या कहता है? दस से विभाज्यता का नियम कहता है कि अगर किसी संख्या का इकाई का अंक शून्य हो तो वही संख्या दस से विभाज्य होगा। तो इकाई का अंक शून्य होना चाहिए। देखिए इकाई का अंक क्या है यहाँ पे, पाँच है, तो इकाई का अंक अगर शून्य होगा तभी दस से विभाज्य होगा वह संख्या। तो देखिए इकाई का अंक पाँच है, शून्य नहीं है, इसका मतलब ये संख्या दस से विभाज्य नहीं है, दस से नहीं कटेगा ये। इकाई का अंक देखिए शून्य है, ठीक है, इकाई का अंक, तो ये दस से कट जाएगा, यानी ये संख्या दस से विभाज्य है। यहाँ पे भी देखिए इकाई का अंक शून्य है, इसका मतलब ये संख्या दस से विभाज्य है। इकाई का अंक पाँच है, इसका मतलब ये संख्या दस से विभाज्य नहीं है, क्योंकि इकाई का अंक शून्य होना चाहिए। दस से विभाज्यता का नियम में यही कहता है कि इकाई का अंक शून्य होना चाहिए। तो देखिए इकाई का अंक शून्य है, इसका मतलब ये दस से विभाज्य है। तो दस से विभाज्य संख्याएं हो गया छः सौ नब्बे, सतहत्तर हज़ार आठ सौ अस्सी और इक्यानवे हज़ार, यानी दूसरा, तीसरा और पांचवा। तो इसका उत्तर आ जाएगा दूसरा, तीसरा, पांचवा, यानी दस से विभाज्य संख्याएं कौन कौन है, दूसरा, तीसरा और पांचवा। तो बस इकाई के अंक पे शून्य देखना है।